नमस्कार मित्रों। मित्रों, पिछली वीडियो में मैंने शॉर्ट वीडियो बनाया था, उसमें बताया था Portuguese passport की अपॉइंटमेंट या BI की अपॉइंटमेंट या कोई दूसरी सर्विस के लिए जो हम website का इस्तेमाल करते थे, वो website का फॉर्मेट, उसकी डिज़ाइन वो चेंज हो गई है, बदल गई है, लिंक सेम है। तो मैं आपको उसके बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। उससे पहले आप अगर फेसबुक पे है तो हमें फॉलो करिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, फेस यूट्यूब पे है तो हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें और इस चैनल को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। और ये जो इन्फॉर्मेशन है ये नई है, कल से जो website चेंज हुई है वो हमें सबको बताना है और हमें भी सीखना है, क्योंकि ये थोड़ा डिज़ाइन नया है तो उसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, मैं आपको बताता हूँ, ये मैंने ब्राउज़र ओपन किया है, जो वो पुरानी website है वही हमें ओपन करनी है। पहले तो हमें ये कुकीज़ को एक्सेप्ट कर लेंगे और देखिए अब ये ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पोर्टुगीज़ और इंग्लिश दो लैंग्वेज का ऑप्शन है, तो हमें इंग्लिश सिलेक्ट करना है। अब देखिए, online appointments, consular appointments and customer service in Lisbon, ये यहाँ लिखा हुआ है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन है। ये जो ऑथेंटिकेशन वाला ऑप्शन है उसमें हमें नहीं जाना है, क्योंकि ये कार्ड रीडर से होता है और ऑनलाइन कोड आता है, तो उसकी प्रोसेस बहुत लंबी होती है, तो उसको आपको छोड़ देना है। आपको ये आइडेंटिफिकेशन में जाना है। आइडेंटिफिकेशन में क्या करना है, क्योंकि ये website कल से चेंज हुई है तो आपको रजिस्टर करनी पड़ेगी। If you have not registered yet do so here, तो यहाँ आपको क्लिक करके फिर यहाँ पे अब आपका पूरा नाम लिखना है, यहाँ ईमेल आईडी लिखना है, यहाँ कोड जो हमारा यूके का है या आप जो भी कंट्री में रहते हैं वो कोड यहाँ सिलेक्ट करना है। उसके बाद मोबाइल नंबर लिखना है। लेकिन मोबाइल नंबर में अगर आप यूके में है तो यहाँ ज़ीरो लगाना नहीं है, क्योंकि जब भी कोड आगे आता है तो हमें ज़ीरो निकाल देना होता है। जहाँ कोड नहीं आता वहाँ हम ज़ीरो लगाते हैं, लोकल में हम ज़ीरो लगाते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पासवर्ड डालना है और दूसरी बार पासवर्ड, ये आपको डायरी में लिख के रखना है, क्योंकि ये पासवर्ड हर बार आपको उसकी ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद ये बॉक्स में टिक करके हमें नेक्स्ट करना है।
उसके बाद आपको एक ईमेल में कोड आएगा, वो डाल देना है तो वो रजिस्टर हो जाएगा। आ, उसके बाद BI का नंबर उसमें डालना है और वो रजिस्टर BI हो जाएगी। आपको passport से रजिस्टर होना है या BI से होना है वो उसमें ऑप्शन आएगा, वो आपको सिलेक्ट करना है। मैंने अपना ये रजिस्टर किया हुआ है तो मैं अब ये रजिस्टर से फिर बैक हो जाता हूँ। और यहाँ जब भी हमें appointment बुक करनी है तब यहाँ हमें अपना ईमेल आईडी, वो यूज़र आईडी कहलाता है। जैसे हमारे फेसबुक में, इंस्टाग्राम में या टिकटॉक हो, कोई भी सोशल मीडिया में जैसे हमारा ईमेल यूज़र आईडी होता है और पासवर्ड होता है, सेम वही प्रोसेस अब इसमें आ गई है। तो हमें ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है और यहाँ क्लिक करना है। जब भी हम यहाँ क्लिक करेंगे तो कैप्चा का ऑप्शन आएगा, वो कैप्चा में सिलेक्ट करना है, कंप्यूटर पे ऐसा आता है। उसके बाद यहाँ जाना है Consular पोस्ट, कौन सी जगह पे आपको appointment बुक करनी है वो यहाँ से सिलेक्ट करना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ जैसे मान लीजिए मैंने ये आ, लंदन लिखा तो ये आ गया लंदन, ये लंदन आ गया। I am not robot, ये आपको कैप्चा हर बार आएगा, वो सिलेक्ट करना है। कैटेगरी ऑफ Consular एक्ट, आपको कौन सी सर्विस चाहिए, तो पहला सर्टिफिकेट वाला है, दूसरा BI का ऑप्शन है। ये जो सिविल आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स लिखा है वो BI के लिए है। तीसरा जो ऑप्शन है ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स, passport का उसमें ऑप्शन आता है। तो यहाँ हम जब क्लिक करेंगे ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स में, उसके बाद Consular एक्ट, वहाँ आपको क्लिक करके यहाँ आ जाएगा Portuguese passport. अब ये सिलेक्ट होने के बाद हमें नेक्स्ट करना है। उसके बाद हम जब नीचे जाएंगे फिर नेक्स्ट करना है, क्योंकि वो इन्फॉर्मेशन थी। अब यहाँ पे ये जो डेट वाला ऑप्शन है, देखिए अभी दिसंबर की 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21 ये डेट अवेलेबल है। मैं कोई भी डेट इसमें से सिलेक्ट करूँगा तो वो बुक हो जाएगी। मुझे तो अभी नहीं बुक करनी है, मेरी passport पिछले साल ऑलरेडी रिन्यू हो गई है, तो मैं सिलेक्ट नहीं करूँगा। अब क्या होगा, ये जो मुझे ये डेट दिखाई देती है, अब ये सबको नहीं दिखाई देगी। आपका अपना इंडिविजुअल अकाउंट ही इसमें ओपन होगा और आपको ये डेट अवेलेबल होगी तभी आप बुक कर सकते हैं, वरना आप नहीं कर सकते। हर बार आपको यूज़र आईडी पासवर्ड डालना है और उसके बाद आपको ये आ, बुक करना है। तो ये जैसे मुझे अभी ये डेट इतनी मेरे अकाउंट पे दिखाई देती है, वो दूसरे अकाउंट में दिखाई नहीं देती। तो आपको जैसे पहले बार बार देखना पड़ता था, वैसे ही सेम ऐसा ही करना पड़ेगा। पूरा दिन रात आपको ये चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये ऑनलाइन रजिस्टर होने के बाद आपको दोबारा ये ईमेल आईडी और पासवर्ड से रजिस्टर करना है। अगर आपने पहले रजिस्टर किया हुआ है तो फिर आपको उसे लॉगिन हो जाएगा। अगर आपके पास वो ईमेल आईडी और पासवर्ड याद है तो आप उसे लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो फिर आपको फॉरगेट पासवर्ड में क्लिक करके फिर आप ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी में लिंक आएगी, लिंक पे आप आपको क्लिक करना है और उसके बाद अपना नया पासवर्ड पासवर्ड उसमें डाल देना है, तो वो आपका अकाउंट एक्टिव हो जाएगा। उसके बाद आपको ये सर्विस कहाँ पे आपको चाहिए वो आपको सिलेक्ट करके अपने अपॉइंटमेंट आप बुक कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हम आपको बताएंगे क्या करना है। तो ये पूरा डिज़ाइन चेंज हो गया है। अब आप पहले जो हम देख सकते थे, जो अपॉइंटमेंट दिखाई देती थी, पूरी पचास सौ अपॉइंटमेंट एक साथ हम देख सकते थे। उसके बाद हम पाँच दस पंद्रह अपॉइंटमेंट बुक कर सकते थे, अलग-अलग BI नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के बुक करते थे। अब ऐसा नहीं होगा। अब इंडिविजुअल हमें लॉगिन करना पड़ेगा, उसके बाद उसमें आएगा ऑप्शन और हम इंडिविजुअली कर सकते हैं। अगर फैमिली की करनी है तो उसमें ऑप्शन आता है, फैमिली में हम दो ऐड कर सकते हैं, तो वो ऑप्शन भी दिया हुआ है। लेकिन आपको ये थोड़ा सीखना पड़ेगा और थोड़ा नया है तो आपको शायद थोड़ा हार्ड लगेगा, लेकिन अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप हमारा कांटेक्ट करिए। तो आपने ये पूरा वीडियो देखा, उसके लिए आपका शुक्रिया, धन्यवाद, thank you. और आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें फॉलो करें। Thank you.